It will cost you का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। It will cost you का कई तरीके से हम इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो जैसे आप किसी को कहें कि it will cost you one hundred rupees, यानी कि इसकी कीमत आपको सौ रुपये लगेगी, यानी कि इसकी कीमत आपको सौ रुपये देनी होगी। या फिर इसका ये भी मतलब होता है कि तुम्हें या आपको इसकी कीमत चुकानी होगी या इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। यानी कि जैसे आप ये कहें कि अतिरिक्त सेवाओं का उपयोग करने से आपका अनुभव बढ़ सकता है, लेकिन इसकी कीमत आपको चुकानी पड़ेगी, तो आप कह सकते हैं using additional services may enhance your experience but it will cost you. Using additional services may enhance your experience but it will cost you. या आप ये कहना चाहें कि इसमें अतिरिक्त सुविधाएं उपलब्ध हैं, लेकिन ध्यान रखें कि वे आपको महंगी पड़ेंगी, तो आप कहेंगे there are added features available but keep in mind they will cost you. There are added features available but keep in mind they will cost you.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।